डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। आज हमें पहले पार्ट का जो दूसरा वीडियो है, जिसका मुख्य पॉइंट या टॉपिक अपना रहेगा कृत्रिम कायिक प्रवर्धन, इसके बारे में समझेंगे। पिछले वीडियो में हमने इस चैप्टर का या इस चैप्टर के बारे में जो बातें हमने पढ़ी थी, एक बार आपको ब्रीफली या शॉर्ट में अपन दोबारा देख लेते हैं कि अपने क्या क्या पढ़ा था। अपना जो पहला पार्ट है उसका नाम है आवृतबीजी पादपों में जनन, यानी कि आवृतबीजी पौधे जनन किस प्रकार से करते हैं। तो आवृतबीजी पादपों में जनन दो प्रकार से होता है, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन। हमने अलैंगिक जनन के दो प्रकार हैं, अनिषेक बीजता और कायिक जनन, ठीक है, उनके बारे में समझा था। ये जो कायिक जनन है इसको भी फिर दो भागों में बांटा गया है, एक तो कायिक जनन में प्राकृतिक कायिक जनन, दूसरा कृत्रिम कायिक जनन। तो पिछले वीडियो में हमने प्राकृतिक जो कायिक जनन या कायिक प्रवर्धन है उसमें पौधे के जो भाग हैं तने के द्वारा कायिक प्रवर्धन होता है, किस प्रकार से होता है उनको समझा। जड़ों के द्वारा कायिक प्रवर्धन किस प्रकार से होता है उसकी जानकारी प्राप्त की, और पत्तियों द्वारा पौधे किस प्रकार से कायिक प्रवर्धन करते हैं, जैसे ब्रायोफिलम पत्थर चट्टा है, इनकी जानकारी प्राप्त की थी। और अंत में हमने जननांगों द्वारा कायिक प्रवर्धन, ठीक है, इनके बारे में हमने लास्ट वीडियो के अंदर यानी कि इससे पिछले वाले वीडियो में समझा था। आज का जो ये अपना वीडियो है ये मुख्य रूप से रहेगा कृत्रिम कायिक प्रवर्धन के बारे में। कृत्रिम जैसा कि नाम से प्रकट हो रहा है, कृत्रिम का मतलब होता है आर्टिफिशियल, यानी कि मैन मेड, मनुष्य द्वारा निर्मित। सामान्य अवस्था में पौधे जो हैं उनकी जड़, तना, पत्तियों से नए पौधे बन जाते हैं, ठीक है, परंतु कुछ पौधों के अपने जड़, तना, पत्तियों को या उनकी शाखाओं को काट करके पौधे से अलग कर लेते हैं और उससे नया पौधा प्राप्त करते हैं, तो उसे अपन कायिक, कृत्रिम कायिक प्रवर्धन कहेंगे। प्रवर्धन का मतलब है, प्रवर्धन जो शब्द बना है ये बना है प्रवर्ध। प्रवर्ध का मतलब होता है पौधे का कोई भाग या अंग, जैसे जड़, तना, पत्ती, उससे नया पौधा बन जाए, ठीक है, तो वो प्रवर्धन कहलाएगा। या आप इसकी जगह जनन भी शब्द यूज कर सकते हो, कृत्रिम कायिक जनन, एक ही बात है। कृत्रिम कायिक प्रवर्धन बोल दीजिए या फिर जनन बोल दीजिए।
ठीक है, क्योंकि आप जनन का मतलब होता है कोई भी जीव जो अपने समान नई संतान उत्पन्न करता है वो प्रक्रिया जनन कहलाती है। तो ये पौधे भी अपने जैसा नया पौधा बना लेते हैं। जैसे नीम की अपन जड़ को काट के लगाएंगे तो नीम का ही पौधा बनेगा। ठीक है, तो यहाँ डेफिनेशन इसमें शुरू में बताया जा रहा है कि ये विधियां मानव द्वारा निर्मित है क्योंकि आर्टिफिशियल हैं। इनका प्रयोग पौधों के वाणिज्यिक उत्पादन के लिए, देखिए ये अपने पौधों का उत्पादन वाणिज्यिक उत्पादन करते हैं, वो फूल वाले फ्लोरिंग प्लांट हो सकते हैं या फिर फलों वाले पौधे हो सकते हैं, या फिर जैसे गन्ना है, है ना, शर्करा के उत्पादन के लिए हो सकते हैं। तो इनका वाणिज्यिक उत्पादन के लिए अपने इसका कृत्रिम विधि से कायिक प्रवर्धन करवाते हैं और पौधों की संख्या बढ़ा लेते हैं। प्रमुख कृत्रिम विधियां जो हैं वो निम्न प्रकार हैं। देखो अपन यहाँ इस चैप्टर के अंदर तीन पॉइंट पढ़ेंगे। इस हेडिंग के अंदर तीन पॉइंट है। एक तो कर्तन की, कर्तन का मतलब काट करके कटिंग करना, दूसरा दाब द्वारा दाब लगा करके, तीसरा रोपण के द्वारा। ये तीन विधियां हैं कृत्रिम कायिक प्रवर्धन की। ठीक है, नए पौधे बनाने की ये तीन कृत्रिम विधियां हैं। कर्तन में हम स्तंभ यानी कि तने को काट करके नया पौधा बना सकते हैं। किसी पौधे की जो जड़ है, जड़ों को काट करके अपन लगा दें नई जगह तो उससे नए पौधे बन जाएंगे। दाब के भी दो विधियां हैं, टीला दाब और वायु दाब। और जो रोपण है उसके चार मेथड हैं, जिसको जिहुआ रोपण या फच्चर, तीसरा किरीट और चौथा अपन पढ़ेंगे कलिका रोपण। तो ये सारी बातें हमें आगे समझने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अपन कर्तन से। कर्तन का मतलब क्या है? कटिंग। कटिंग यानी काटना, पौधे का जो स्तंभ है यानी कि तना है या जड़ है उसको काट करके अपन दूसरी जगह लगा दे और नया पौधा बन जाए, वो कहलाएगा कर्तन। ठीक है, पहले अपन बात करते हैं स्तंभ कर्तन की। स्तंभ कर्तन में पौधे के स्तंभ भाग को छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके जमीन में रोप दिया जाता है और कर्तन द्वारा कायिक प्रवर्धन को कई कारक प्रभावित करते हैं। अपन जब पौधे की तने को या शाखा को काट करके लगाते हैं तो उसको कौन कौन से कारक प्रभावित करते हैं, वो एक तो प्रवर्ध की लंबाई, यानी कि जो अपन काट करके जो टुकड़ा लगा रहे हैं, जैसे मान लीजिए कोई पौधा है, ठीक है, और इसमें कोई शाखा थी, ये शाखा अपन ने यहाँ से इतनी इसको काटा, यहाँ से अलग कर लिया और मिट्टी के अंदर यहाँ लगा दिया, तो ये जो टुकड़ा अपन ने यहाँ काट करके मिट्टी में लगाया है इससे नया पौधा बन जाएगा। तो इसकी लंबाई पे निर्भर करता है कितनी लंबाई ली अपन ने। ठीक है, ये बहुत ज्यादा लंबा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज्यादा यानी कि ऐसा भी नहीं कि बिल्कुल छोटा सा टुकड़ा ले ले अपन। मातृ पादप की आयु पे निर्भर करता है, यानी कि जो मदर प्लांट है जिस पौधे से अपन ने इसको टुकड़े को काटा था, ये ये जो पौधा है, है ना, मुख्य जो पादप है, इस मुख्य पादप की उम्र कितनी है उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ ये जो टुकड़ा अपन काटेंगे, ये जो भाग प्रवर्ध अपन यहाँ से अलग करेंगे, ये इस मातृ पादप की आयु पे निर्भर करता है। ये मेच्योर पादप होना चाहिए।
रोपाई का वातावरण, जब अपन मिट्टी में रोपते हैं तो उसका वातावरण उस फसल के अनुकूलित होना चाहिए। जैसे गन्ने की फसल का अपन गन्ने के टुकड़े काट के लगाते हैं तो उसकी रोपाई का वो वातावरण उसके अनुकूलित होना चाहिए। इसके एग्जाम्पल के तौर पे अपन समझे गन्ना है, देखिएगा गन्ने में बीज नहीं बनते हैं, बहुत से प्लांट ऐसे हैं जिनमें बीज नहीं होते, तो उनमें कायिक जनन ही होता है और तने के द्वारा गन्ने की जो फसल है वो तैयार की जाती है। जैसे एक जो गन्ना है, आपने गन्ना देखा भी होगा मार्केट में, गन्ने का जूस अपन पीते हैं, तो ये इस प्रकार से गन्ने के अंदर ये स्पष्ट पर्व संधि आपको दिखाई देती हैं, जिसमें हमें स्पष्ट पर्व है, ये पर्व भाग है और ये पर्व संधियां हैं। वो पौधे एक बीजपत्री होते हैं जिनमें स्पष्ट रूप से हमें पर्व और पर्व संधि दिखाई देती हैं। तो यहाँ पौधे का इतना भाग अपने एक टुकड़ा यहाँ से काट लिया, मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, और इसको नई जगह खेत में मिट्टी में अपने रोपित कर दिया। तो यहाँ ये जो पर्व संधि है, यहाँ पर नई कलिकाएं जो अपस्थानिक कलिकाएं होती हैं, इन कलिकाओं से जब अपन रोपित करेंगे इस टुकड़े को, तो ये जो कलिका जहां पर्व संधि पर कलिका है उससे नया पादप जो है पर्व तंत्र उसका विकसित हो जाएगा, यानी गन्ने का नया पौधा बन जाता है। उसी प्रकार से अंगूर की जो बेल होती है, ठीक है, उनका जो तना है उसको काट करके भी अपन स्तंभ कर्तन करते हैं, नए पौधे तैयार करते हैं नर्सरी वगैरह में। गुलाब की भी जो शाखाएं हैं या तना है उसको काट करके अपन नया पौधा बना लेते हैं। बोगनविलिया जो बेल होती है, ठीक है, आपने अपने स्कूलों में या सरकारी जो कार्यालय वहां खूब देखी होगी बोगनविलिया जो बेल होती है, जिनके लाल रंग के फूल आते हैं और ये गुलाबी रंग के भी होते हैं। कुछ बोगनविलिया के पीलो पीले रंग के भी फूल होते हैं, कुछ में सफेद रंग के भी होते हैं। ज्यादातर ये जो पिंक कलर है, गुलाबी कलर के जो फूल हैं या लाल कलर के फूल वाली बोगनविलिया ज्यादा यूज की जाती हैं। इत्यादि में स्तंभ कर्तन द्वारा कायिक प्रवर्धन होता है। ये तो बात हुई किसकी, तने के द्वारा। चलिए अपन फिर देखते हैं जड़ के द्वारा, यानी कि जड़ के जड़ को काट करके, जैसे पौधे के अंदर बहुत सारी जड़ें हैं, ऐसा नहीं कि ये पौधा जो है ये पौधे का तना था और इसके अंदर ये जड़ें जो हैं ये मुख्य जड़ है, फिर आगे इसके प्राथमिक द्वितीयक और जड़ें हैं। तो जड़ का कोई भी एक टुकड़ा यहाँ से यहाँ अपन एक टुकड़ा काट लिया इसका, ठीक है, इतना सा एक भाग। कुछ पौधों में जड़ी जो है वो मिट्टी के ऊपर धरातल के ऊपर ही होती है आसपास, जैसे मिट्टी का धरातल है तो यहीं से बाहर निकल रही होती है, तो इसको यहाँ से अपन कट कर लेंगे, काट लेंगे, ठीक है, और काट करके इसको रोपित करेंगे दूसरी जगह पर, तो वहां उससे नया पौधा बन जाता है। इस विधि द्वारा जिन पौधों में कायिक परिवर्तन कराया जाता है उसके उदाहरण जो है वो मुख्य रूप से नींबू के जड़ को काट करके या अमरूद के पौधे की जड़ जो है, सेब जो फ्रूट अपन खाते हैं, फल है, चेरी है इत्यादि जो पौधे हैं उनकी जड़ों को काट करके अपन लगाते हैं। मूल कर्तन के अंतर्गत मूल के टुकड़ों या कर्तन, टुकड़ा बोल दीजिए या कर्तन बोल दीजिए, एक ही बात है। क्या कहते हैं उसको, कर्तन, टुकड़े को ही कर्तन कहते हैं, यानी कि जड़ का टुकड़ा, मूल कर्तन यानी कि जड़ का टुकड़ा।
को सामान्यतः ध्रुव स्थिति में, कौन सी स्थिति में लगाएंगे, जैसे मान लीजिए जड़ का टुकड़ा अपने पास ये है ना, इसको मिट्टी में अपन रोपित करेंगे तो यहाँ जैसे मिट्टी है अपने ये, ये भूमि का धरातल हो गया, तो इसको इस कंडीशन में लगाएंगे। जड़ का जो टुकड़ा है इसको अपन कैसे लगाएंगे, इस प्रकार से ऊर्ध्वाधर लगाएंगे। ऊर्ध्वा का मतलब होता है यानी कि ये कंडीशन, ठीक है, इस स्थिति में लगाया जाता है ताकि शीर्ष पर उपस्थित, देखो जिसको अपन ने यहां से लगाया ये इसका शीर्ष भाग हो गया, तो शीर्ष के ऊपर क्या होगा, शीर्ष पर उपस्थित अपस्थानिक कलिकाएं प्रस्फुटित हो सकें, यानी कि इससे जो नई पत्तियां शाखाएं जो कोपल निकलेंगी वो आसानी से प्रस्फुटित हो सके, अंकुरित हो सके, ठीक है। और ये जो कलिकाएं अंकुरित होती हैं इन्हें कहते हैं अपन अपस्थानिक कलिकाएं, ठीक है। पौधे के जो परोह तंत्र के अलावा अन्य भाग से जो कलिकाएं उपस्थित होती हैं उसे अपस्थानिक कलिकाएं कहते हैं। जैसे जड़ भी होती हैं, पौधे के वायव्य भाग से जड़ विकसित होती है तो वो अपस्थानिक जड़ें कहलाती हैं। अपस्थानिक का मतलब होता है यानी कि जैसे जड़ का मुख्य स्थान नीचे की तरफ ही होता है, अपने यहाँ पौधे के नीचे की तरफ ही जड़ें होती हैं, लेकिन कुछ पौधे आपने देखे होंगे जैसे बाजरा है, मक्का है, गन्ना है, उनके ये जो सबसे नीचे का जो भूमि के पास का जो पर्वसंधि है यहाँ से भी जड़ें निकल जाती हैं, तो ये अपस्थानिक जड़ें होती हैं। इसी प्रकार से बरगद में आपने देखी होंगी कि ऊपर शाखाओं से जड़ें निकलती हैं, वो भी अपस्थानिक जड़ें हैं। वैसे ही अपस्थानिक कलिकाएं भी होती हैं, ठीक है, जो कि जड़ से निकलती हैं वो अपस्थानिक कलिकाएं कहलाएंगी। ये तो अपना पहला पॉइंट हुआ कर्तन वाला। दूसरा अपन देखेंगे दाब के द्वारा कि किस प्रकार से दाब लगा करके अपने नए पौधे तैयार करते हैं। तो दाब के दो मेथड है अपने सिलेबस में, एक तो टीला दाब, दूसरा पढ़ेंगे वायु दाब। तो चलिए अपन शुरुआत करते हैं, पहले देखते हैं क्या लिखा है इसमें। इस विधि में स्तंभ अथवा शाखा को मुख्य पादप से बिना अलग किए अपस्थानिक जड़ों के निर्माण को प्रेरित किया जाता है। देखिए अपस्थानिक जड़ की बात आ, आ गई यहाँ पर, अपन ने पढ़ा था अभी ऊपर जो अपने कर्तन पढ़ा था, मूल कर्तन या स्तंभ कर्तन, उसमें तो क्या करते हैं पौधे की मूल को या तने को काट करके अलग कर लेते हैं और फिर उसको नई जगह पर लगाते हैं और नया पौधा बन जाता है। परंतु यहाँ पर दाब मेथड में क्या करते हैं, पहले जो पौधे की जो शाखा है ना, उसकी जो शाखा मतलब उसकी जो ब्रांच है, टहनियां हैं, उनको अपने पहले उनके ऊपर अपस्थानिक जड़ों को निर्माण को प्रेरित करते हैं, है ना, अपस्थानिक जड़ें वहां निकल आती हैं, उसके बाद में उसको मुख्य पादप से काटते हैं। कहने का मतलब मुख्य पादप से अलग किए बिना अपन जड़ें विकसित कर लेते हैं, उसके बाद में अपन उसको काटेंगे और नई जगह लगा देंगे, तो उससे पौधा आसानी से लग जाएगा, जिससे नए परोह निकलते हैं। परोह का मतलब होता है जो वायवीय भाग पौधे का, शाखाएं हैं, पत्तियां हैं, ये होगा। अब टीला दाब, देखिए टीला दाब को समझने के लिए आपको एक पहले डायग्राम को समझना पड़ता है, इसको देखेंगे अपन। ये टीला दाब का आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। टीला दाब में क्या होता है, जैसे यहाँ ये मुख्य पादप है कोई, और इसकी जमीन के पास में जो शाखाएं हैं उन शाखाओं को अपने मिट्टी में दबा दिया, ठीक है ना, यहाँ ऊपर मिट्टी डाल दी अपन ने और यहाँ इसका शीर्ष भाग बाहर निकाल के छोड़ दिया। कुछ समय पश्चात क्या होगा, यहाँ ये जो मिट्टी है इस मिट्टी को अपन नम या गीला बनाए रखेंगे, जिसके कारण यहाँ इस शाखा से जड़ें विकसित हो जाएंगी। जहां पर इसमें जो पर्व है, पर्व संधियां हैं, वहां से जड़ें विकसित हो जाती हैं। उसके बाद में अपन क्या करते हैं, इसको, इस शाखा को यहाँ से काट देंगे और काट करके ये जो मिट्टी का यहाँ पर इसको पिंड कहते हैं, मिट्टी का पिंड समेत इस पौधे को अपन यहाँ से पूरे पौधे को ही अलग कर लेंगे और नई जगह लगा देंगे। तो इससे इस एक पौधे से ही कई बहुत सारे पौधे अपन तैयार कर लेते हैं कम समय के अंदर ही, बिना बीज की सहायता से। तो ये टीला दाब विधि है। तो देखते हैं अपन यहाँ आपके बुक्स में क्या लिखा है इसके बारे में। टीला दाब, इस विधि में तने की झुकी हुई शाखाएं, कौन सी शाखाएं, जो जमीन के पास में झुकी हुई शाखाएं, जो जमीन में, उनको जमीन में दबा दिया जाता है। दबाते समय ध्यान रखा जाता है कि एक या एक से अधिक पर्व संधियां जमीन में दब जाए, क्योंकि पर्व संधि जो होगी वहीं से जड़ें निकलेंगी। वह शाखा का शीर्ष भाग जिस पर पत्तियां लगी हो जमीन के ऊपर हो, पौधे का थोड़ा सा भाग अपन ऊपर छोड़ देंगे, ठीक है, ताकि वो अगर पूरा है अपन पूरी शाखा को दबा देंगे तो वो गल जाएगी, मिट्टी के अंदर नष्ट हो जाएगी। कुछ समय बाद जमीन में गड़े स्तंभ की पर्व संधियों से अपस्थानिक जड़ें विकसित हो जाती हैं। कौन सी जड़ें? अपस्थानिक जड़ें फूटने लगती हैं, यानी कि विकसित हो जाती हैं, अपस्थानिक जड़ें बन जाती हैं। उचित समय पश्चात, कुछ समय पश्चात, कुछ दिनों बाद में इस शाखा को मातृ पादप से काट करके मिट्टी के पिंड सहित, यानी कि मिट्टी सहित उसको अलग करेंगे, वरना क्या होगा, जड़ें टूट जाएंगी। अलग कर लिया जाता है। जैसे चमेली के जो पौधे हैं वो तैयार किए जाते हैं और मोगरा है ना, मोगरे के पौधे से ही तैयार किए जाते हैं। मोस्टली जो नर्सरी वाले जो होते हैं वो इस विधि से ही इनको तैयार करते हैं। फिर अपन दूसरा जो मेथड है दाव वाले के अंदर, वो है, यहां देखिएगा आपको हेडिंग में दिख रहा होगा, ये वायु दाब या गुट्टी लगाना, ठीक है, दो नाम इसके, वायु दाब। देखो टीला दाब में तो क्या था, मिट्टी का टीला था, है ना, मिट्टी का छोटा सा अपने टीला बना दिया, उसकी शाखा को दबा दिया। और वायु दाब में नाम क्या, वायु दाब यानी कि हवा के अंदर ही दाब लगाएंगे ऊपर ही अपन पौधे के, पौधे को मिट्टी में नहीं दबाएंगे, उसकी शाखा को, तने को मिट्टी में नहीं दबाते। क्यों नहीं दबाते? क्योंकि ये जो विधि है ये ऐसे पौधों के लिए ही लागू होती है जो अधिक ऊंचाई पर है, जिनकी शाखाएं जमीन के पास नहीं है। जो बड़े वृक्ष है ना, उनकी शाखाएं जमीन से बहुत ऊंचाई पर होती हैं, इसलिए उन बड़े पौधों के लिए जिनका, जिनकी शाखाएं पौधे से बहुत अधिक ऊंचाई पर हैं, जमीन से ऊंचाई पर हैं, उनके लिए ये मेथड काम में लिया जाता है, वायुदाब या गुट्टी लगाना। ठीक है, अब देखिए इसको पढ़ते हैं क्या लिखा है। इस विधि का प्रयोग वृक्षों में क्या आता है, वृक्ष यानी कि जो अधिक ऊंचे होते हैं, जिनकी शाखाएं मोटी होती हैं। इस विधि में शाखा के सामान्य मोटे स्वस्थ भाग पर चारों ओर बाहरी परत या छाल को वलय के रूप में काट दिया जाता है। देखिए समझते हैं, देखो क्या लिखा है इसमें, डायग्राम से समझ में आएगा। मान लीजिए अपने पास ये कोई पौधा आपको दिखाई दे रहा है, <clears throat> ठीक है, ये इसका तना है, ये इसकी शाखा है। ये इसकी शाखा तो जैसे मान लीजिए इस प्रकार से शाखा थी, अपने ऊपर की छाल इतनी दूरी से यहाँ से चाकू से इसकी छाल को उतार दिया, चाकू से या किसी औजार से इसकी छाल को ऊपर की जो छाल है उसको अलग कर दिया, ठीक है। और फिर इसके ऊपर यहाँ पर जो है इस छाल को अलग करने के बाद में यहाँ मोस या किसी गीले कपड़े से इसको बांध देते हैं और उसके ऊपर ये जो अपने पास कोई धागा या कोई सूतली है उससे अपन इसको लपेट देंगे, चारों तरफ लपेट दिया। अब ऊपर वाली कोई भी एक शाखा है उस पर अपन एक मटकी बांध देंगे, उसमें पानी डाल देंगे और मटकी में एक छोटा सा छेद करके ये जो सूतली या जो धागा है, रस्सी है, इसको यहां से अटैच कर देंगे, जोड़ देंगे। तो ये जो रस्सी है या यहाँ पर ये जो धागा है, सूतली है, इससे जल जो है वो धीरे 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 इस भाग को गीला बनाए रखेगा और जब ये गीला रहेगा तो इस शाखा से इसके अंदर ही जड़ें विकसित हो जाएंगी। ठीक है, हमारा टारगेट क्या था, जड़ें विकसित करना। अब जब जड़ें विकसित हो जाएंगी, इस मटकी को, इस रस्सी को, इन सबको हटा देंगे और पौधे की इस शाखा को यहां से काट करके नई जगह मिट्टी में प्रत्यारोपित कर देंगे। उससे क्या होगा, उससे ये नया पौधा विकसित हो जाएगा। तो ये इस प्रकार से अपन ऐसे तैयार करते हैं। चलिए देखते हैं आपकी पुस्तक में क्या लिखा है। आगे इसमें लिखा है कि अपन छाल को हटा दिया था, यहां तक देख लिया। छाल रहित भाग को मोस या गिल्ली मिट्टी या गिल्ली रुई से ढक देते हैं ताकि वो नम बनी रहे, नमी बनी रहे। जो इस भाग को नम रखते हैं, इस ढके हुए भाग को गुट्टी कहते हैं। देखो इसका नाम क्या है, गुट्टी लगाना, है ना, इसका नाम इसीलिए गुट्टी पड़ा है कि जो भाग अपने ढका है उसे अपन गुट्टी कहते हैं। गुट्टी पर चित्रानुसार एक पात्र द्वारा बूंद बूंद पानी दिया जाता है चार से आठ सप्ताह लगभग, यानी कि <clears throat> दो महीने में, ठीक है। सप्ताह बाद इस पर जड़ें दिखाई देती हैं। इस जड़युक्त भाग को मुख्य पौधे से अलग करके मिट्टी में रोप दिया जाता है और उससे नया पौधा तैयार हो जाता है। अपना टारगेट क्या था कि अपने कर्तनी विधि से नए पौधे तैयार करते हैं, ठीक है। और सबसे अंत में जो तीसरा जो पॉइंट है अपना, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है इस पाठ में छोटे किसानों के लिए, वो है रोपण, जिसको ग्राफ्टिंग कहते हैं। अपन बारिश के सीजन में, बरसात के सीजन में कहीं नर्सरी में जाते हैं या फिर कोई पौधे वाले पौधे बेचने के लिए, आजकल तो अपने शहरों में या गांवों में सारी जगह पौधे बेचने के लिए गाड़ियां घूमती रहती हैं और वो ये कहते हैं कि भाई साहब ये पौधा जो है ग्राफ्टेड प्लांट है। ग्राफ्टेड यानी कि उसमें रोपण किया गया है। ग्राफ्टिंग जो सब पड़ा है वो ग्राफ्टेड या ग्राफ्टिंग जो है उसी से बना है।
इसमें वास्तव में होता है क्या, देखिए समझते हैं, पूरा मेथड अपन समझेंगे एक बार। जैसे मान लीजिए अपने पास कोई एक पौधा है, मैं यहाँ एक कोई रफली डायग्राम बना रहा हूँ, ठीक है ना, उससे आप समझिएगा। ये पौधे का तना हो गया, ये शाखाएं हो गई, ठीक है, ये आगे और शाखाएं निकली हुई हैं, और ये पौधे का ये लीजिए ये ऊपर वाला भाग हो गया। अब मैंने ये पौधा जो है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, ठीक है। यदि कोई फलो फल वाला पेड़ है, जैसे कोई मान लीजिए आम का पेड़ है, तो अपन सोचेंगे कि ये इसके बहुत ही अच्छे और मीठे और अच्छे आम लगते हैं, अधिक अच्छी क्वालिटी के हैं, ठीक है। तो अपने चाहते हैं कि इसके जैसे ही पौधे अपने पास तैयार हों बहुत सारे। देखिए अगर इसके जो बीज बनेंगे, है ना, उस बीज से जो नया पौधा बनेगा उसमें कुछ आनुवंशिक परिवर्तन आ जाएंगे, क्योंकि जो युग्मक बनते हैं उसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है और जीन विनिमय के कारण नए लक्षण भी प्रकट हो जाते हैं, मातृ पादप के अलावा अन्य लक्षण भी आते हैं, जिसके कारण इसके जो बीजों से जो नया पौधा बनता है ना, उसके वो यानी कि मातृ पादप के जैसा नहीं होता है। लैंगिक जनन के दौरान जो संततियां उत्पन्न होती हैं वो मातृ पादप से कुछ अलग लक्षणों वाली भी होती हैं, अच्छी क्वालिटी की भी हो सकती हैं और लो क्वालिटी की भी हो सकती हैं। तो वहां अपने लिए रिस्क है कि अपन पौधे का अपन क्या करेंगे, एक, कोई भी एक टुकड़ा अलग यहाँ अपने शाखा को काट लिया। अब मान लीजिए अपने पास कोई भी एक अलग एक पौधा है, छोटा सा पौधा है आम का ही, ठीक है, जो कि देसी प्लांट है, कोई ऐसे कोई खास नहीं है, ऐसे ही इसके अंदर अपन ने कोई बीज को बोया था और उससे आम का पौधा लग रहा है। इस भाग को यहाँ से काट देंगे, इसके भाग को यहाँ से काट दिया, और ये अच्छी क्वालिटी वाला जो अभी अपन ने बात कर रहे थे वो पौधा जो कि उच्च गुणवत्ता वाला है, उसकी शाखा को अपन क्या करेंगे, इसके ऊपर प्रत्यारोपित कर देंगे। यानी कि मैंने इस टुकड़े को यहाँ से ऊपर वाले भाग को तो काट के फेंक दिया और इसको यहाँ पर इसके ऊपर लगा दिया, ठीक है, चिपका देते हैं, बांध देते हैं अच्छी तरह से। तो ये जो प्लांट है, ये जो पौधा बन गया, अब ये ग्राफ्टेड हो गया, क्योंकि एक पौधे के ऊपर दूसरा पौधा जो है अच्छी क्वालिटी वाला वो अपने लगा दिया। अब यहाँ ऊपर से जो पौधा ग्रोथ करेगा, ये जो शाखा है जो उच्च गुणवत्ता वाली पौधे की शाखा है, इससे जो नया पेड़ बनेगा, नया वृक्ष बनेगा, उसके अंदर उस मातृ पादप के जैसे लक्षण होंगे, क्योंकि ये कायिक भाग से लिया गया है। तो चलिए देखते हैं, इसमें देखो क्या लिखा है रोपण में। इस विधि में इस विधि में दो अलग अलग पौधों के हिस्सों को, एक तो अपन ने कौन सा पौधा लिया, अच्छी क्वालिटी वाला, अच्छी गुणवत्ता वाला, ठीक है, उत्तम गुणों वाला, और दूसरा जो अपन ने कोई छोटा पौधा ले लिया, ठीक है, उसके तने को काटेंगे, तो उन दोनों के हिस्सों को इस प्रकार से जोड़ते हैं कि वह संयुक्त होकर एक नए पौधे के रूप में वृद्धि करें। अच्छी किस्म के पादप के उस हिस्से को जिसका रोपण किया जाता है उसे कलम कहते हैं। यानी कि जो ऊपर वाला जो अपने जो लगाया है, अच्छी क्वालिटी वाला, जो अच्छी किस्म वाला जो पौधा है, है ना, वो तो क्या कहलाएगा, कलम कहलाएगा। तभी देखो अपन कहते हैं ना कि ये पौधा कलमी पौधा है या कलम लगा रखी है, है ना, मोस्टली आम के लिए, बेर के लिए अपन कलम वाले पौधे यूज करते हैं, तो ये कलम नाम वहीं से पड़ा है। दूसरा जो निम्न गुण वाला पौधा है, यानी कि जिसके ऊपर अपन लगा रहे हैं, जो नीचे वाला जो पौधा है स्थानीय पादप जिस पर कलम लगाई जाती है, जो नए पौधे का आधार बनेगा, नीचे का जो बेस होता है वो उसे स्कंद कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, स्कंद। तो ये कलम और स्कंद जो है दोनों इंपॉर्टेंट है, उसको आप थोड़ा याद रखिएगा। चलिए फिर आगे देखते हैं। आगे लिखा है कलम व स्कंद को कस कर बांध देते हैं ताकि दोनों का एदा, एदा यानी कि कैम्बियम, आपने जूनियर क्लास में एदा के बारे में पढ़ा होगा, जाइलम और फ्लोएम जो है उनके बीच में जो कोशिकाएं होती हैं वो उन्हें अपन एदा कहते हैं, संपर्क में रहे हैं। अगर एदा बिल्कुल एक, जैसे मान लीजिए अपने शाखा को काट करके, है ना, ये शाखा का तना है कोई, अपने शाखा है कोई, उसको काटा और नीचे जो दूसरा पौधा था उसकी ये जो तना है इसके ऊपर ऊपर इसको रखते रहे, तो उस समय इसकी, इस पौधे की यानी कि कलम की एदा और ये जो स्कंद है नीचे वाला इसकी एदा, इन दोनों संपर्क में होने चाहिए। अगर एदा संपर्क में होंगे आपस में सही तरीके से तो जाइलम और फ्लोएम भी आपस में एक दूसरे के संपर्क में आ जाएंगे, क्योंकि वो दोनों पौधे एक ही जाति के पौधे हैं। ठीक है, तो वहां पर क्या होगा, यहां अपने पौधा दोनों की एदा संपर्क में होंगी तो जाइलम और फ्लोएम को अपन कहते हैं संवहन ऊतक। जाइलम जल को ऊपर पहुंचाने का काम करते हैं और फ्लोएम जो होते हैं वो पौधों की पत्तियों में जो भोजन बना है उसको नीचे प्रत्येक कोशिका को भोजन चाहिए वहां तक सप्लाई करने का काम करते हैं फ्लोएम। कुछ समय पश्चात दोनों एदाएं जुड़ जाती हैं, इनकी कोशिकाएं विभाजित होना प्रारंभ हो जाती हैं। अब कलम का स्कंद दोनों के संवहन ऊतक, देखो संवहन ऊतक का मतलब है जाइलम और फ्लोएम, ठीक है, आपस में संपर्क में स्थापित, संपर्क स्थापित कर लेते हैं। इस विधि, यह विधि आर्थिक रूप से उपयोगी, जैसे गुलाब के लिए, मोस्टली आम के लिए, अमरूद, सेब, नींबू, है ना, कलमी नींबू आते हैं, सेब आते हैं, अमरूद आते हैं, इनके लिए इसका उपयोग मोस्टली किया जाता है। ये तो बात है अपने इसकी परिभाषाओं की हुई। अब इसके प्रकार हैं। रोपण के लिए अपन जो चार प्रकार हैं, चार मेथड है वो पढ़ेंगे। तो पहला जो मेथड है या विधि है उसका नाम है वहीप। देखो इसको ये वह आधा है तो वह अपन इसका पहले बोलेंगे उच्चारण में वह हीप, वहीप या जीबी। देखो नाम जीबी क्यों पड़ा, जीभ जैसा, अपनी जीभ का आकार कैसा होता है, जीभ जैसा। या जिह्वा रोपण, जिह्वा, जीभ को ही जिह्वा भी कहते हैं, रोपण यानी कि रोपित करना, ठीक है, जिसको ये रहा देखो वहीप या टंग, टंग बोलते हैं जीभ को, ठीक है। तो देखिए इसका नाम ऐसा क्यों पड़ा, आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, ये ये भाग जो आपको दिख रहा नहीं है, ये कैसा दिख रहा है, जीभ के जैसा दिख रहा है आपको, ठीक है ना, ये जीभ जैसा दिख रहा है आपको, तो इसलिए इसका नाम क्या पड़ा है, जीभ या जीबी, ठीक है ना, वहीं से नाम पड़ा है। इस प्रकार की ग्राफ्टिंग में स्कंद व कलम समान मोटाई वाले होते हैं। देखो इसमें खास बात ध्यान रखने वाली होगी ना, नीचे वाला तो क्या है, ये तो स्कंद और ये क्या है, कलम, ठीक है, ये दोनों की मोटाई एक जैसी होनी चाहिए। आप देख पा रहे हैं ये जो कली का या कलम है ये अपने किसी दूसरे उच्च किस्म के जो पौधे हैं उसकी शाखा से ले ली और ये कोई पौधा है जो बीज से अंकुरित हुआ है उसके ऊपर इसको अपन लगा रहे हैं, है ना, यहाँ लगाएंगे इस कलम को स्कंद के ऊपर यहाँ प्रत्यारोपित करेंगे, रोपित करेंगे। तो इन दोनों की मोटाई एक जैसी होनी चाहिए। ये खास बात ध्यान रखने वाली है जिह्वी या जिब्बी प्रत्यारोपण में। दोनों में पांच से आठ सेंटीमीटर लंबा चीरा लगा दिया जाता है। इसके बाद स्कंद में वी आकार का चीरा लगाते हैं। देखिए स्कंद कौन सा है, नीचे वाला, ये देखिए ये स्कंद रहा है ना, ये स्कंद है नीचे वाला भाग। इसमें अपन कैसा चीरा लगाया, वी आकार का, ये रहा वी जैसा, ठीक है। कलम को भी इस प्रकार से चीरा लगाते हैं ताकि स्कंद में फिट हो जाए, ठीक है, और बाद में इसे कसकर बांध देते हैं। अब देखो इसके अंदर भी ऊपर ये चीरा इसी साइज का इसी प्रकार से लगाते हैं ताकि ये यहाँ जो चीरा लगा था इसके अंदर ये यहाँ बिल्कुल फिट हो जाए। अब देखिए अगली ही डायग्राम में आपको बिल्कुल यहाँ ये जो ये रहा, ये जो इस प्रकार से है ना, ये दिख रहा आपको, ये ये चीरा है, इन दोनों को बांध दिया। ये ऊपर वाला जो कलम है, नीचे वाला स्कंद है, और इसके ऊपर जो कलिकाएं थी इससे नई शाखाएं नई पत्तियां बन जाएंगी और यहाँ से अपन इसको पूरा अच्छी तरह से बांध दिया ताकि ये हिले डुले नहीं। इसकी कलम की जो एदा है जाइलम फ्लोएम और इसके जो जाइलम फ्लोएम और एदा जो है ये आपस में संपर्क में रहेंगे तो नीचे से पानी जो ऊपर सप्लाई होता रहेगा और ऊपर जो भोजन बन रहा है वो नीचे आता रहेगा फ्लोएम के द्वारा। उससे क्या होगा, यानी कि ये पौधा जीवित रह पाएगा और आसानी से फिर एक बार पकड़ कर लेगा। जाइलम और फ्लोएम जब एक बार जुड़ जाते हैं आपस में तो ये आसानी से पौधा जो है मजबूती प्राप्त कर लेता है, उसके बाद में ये टूटते नहीं है। ये तो बात जीबी वाला। दूसरा है फच्चर रोपण। देखो फच्चर रोपण को अपन वेज कहते हैं, वेज ग्राफ्टिंग। पहले इसको अपन एक डायग्राम से समझते हैं। यहां आपको देखिए एक डायग्राम दिखाई दे रहा होगा। ये पहली जो कंडीशन है फच्चर रोपण की है। इसमें क्या करते हैं अपन, इसमें अपन एक यहां पर ये वी आकार का चीरा यहां लगा दिया अपन ने, है ना। ये नीचे वाला पौधा नहीं, ये अलग है, ये स्कंद है। और ऊपर से कोई पौधा लाए उसके अंदर भी, जैसे मान लीजिए मैं यहां बना देता हूं, ये नीचे वाला स्कंद है और मैंने इसको यहां से इसमें वी आकार का चीरा लगा दिया, तो ये कैसा बन जाएगा, सपोज कीजिएगा ये इस प्रकार से बन गया, ठीक है ना, क्योंकि मैंने इस भाग को काट करके, इस इतने भाग को काट करके यहां से हटा दिया। ऊपर कोई जो अच्छी नस्ल वाला, जो अच्छी किस्म वाला, देखो नस्ल जो शब्द है वो तो जंतु के लिए यूज करते हैं और अपन किस्म जो शब्द है वो पौधों की अच्छी गुणवत्ता वाले के लिए प्रयोग करते हैं। तो अच्छी किस्म, अच्छी जो प्रजाति का पौधा है ये उसी के जाति का होना चाहिए। जैसे आम के ही अपन स्कंद ले रहे हैं तो आम का ही होना चाहिए। तो यहाँ अपन क्या करेंगे, उसकी शाखा को काटेंगे और इसके अंदर जो है ये अपन इस प्रकार से ये वेज, इसको वेज बोलते हैं, वेज के आकार का इसको आगे से काट लेंगे ताकि ये इसके अंदर यहाँ फिट हो जाए। तो देखिए यहाँ पर ये एक चीरा आपको दिख रहा है, ठीक है ना, नीचे स्कंद में था और ऊपर वाले के अंदर इसका भी कलम का चीरा भी इसी प्रकार से था ताकि इसमें फिट हो जाए और इसको अच्छी तरह से यहाँ से बांध देंगे, ठीक है। तो इसे अपन फच्चर कहते हैं। तो देखते हैं आपकी पुस्तक में क्या लिखा है, देखिएगा।
इसमें स्कंद, स्कंद यानी नीचे वाला भाग वह कलम का व्यास समान होता है, यानी मोटाई समान होती है। स्कंद में वी आकार का चीरा, नीचे वाले में अपने वी आकार का चीरा लगाते हैं, जबकि कलम में वेज के आकार का, कलम में चीरा कैसा लगाया, वेज के आकार का चीरा लगाया जाता है, यानी कि इस प्रकार से जो चीरा लगाते हैं उसको वेज कहते हैं, है ना। ऊपर जो कलम थी, ठीक है, ये वेज के आकार का चीरा होगा यहाँ वाला, इन दोनों को जोड़कर बांध दिया जाता है। तीसरा जो प्रकार है वो है किरीट या मुकुट, या दूसरा नाम इसका क्राउन। देखो क्राउन अंग्रेजी का जो शब्द है इसका होता है ताज। ताज होता है ना जिसको सर के ऊपर पहना जाता है, सर के ऊपर जो पहनते हैं राजा महाराजा पहले पहनते थे, या अभी भी जो विश्व सुंदरी वगैरह जो होते हैं मिस यूनिवर्स है ना, उनके ऊपर आपने उसको ताज पहनाया जाता है, तो ये क्राउन होता है ताज। मुकुट, मुकुट भी अपने ताज जो शब्द है वो उर्दू का शब्द है, और मुकुट जो शब्द है वो अपना हिंदी या जो तत्सम जो शब्द है उससे बना है। और इसको अपन किरीट भी कहते हैं, विज्ञान की भाषा में इसको किरीट भी कहते हैं। इसमें देखो क्या होता है, अपन डायग्राम से समझेंगे पहले इसको। ये रहा अपना ये डायग्राम, देखिए इसमें यहाँ क्या होगा, तो स्कंद होता है तो मोटा होता है, ठीक है, और इसके ऊपर अपन बहुत सारी कलम, एक कलम ये है, दूसरी कलम ये है, तीसरी ये है, इसमें कई कलम एक साथ यहाँ लगा देंगे, ये यहाँ लगा दिया अपन ने, इसको यहाँ लगा दिया, एक कलम यहाँ लगा दी, तो एक ही स्कंद के ऊपर, ठीक है, अलग अलग पौधों की कलमें जो है अपन वो लगा सकते हैं। दूसरी खास बात ये, इसमें इसका जो व्यास है, देखिए इसका व्यास तो बहुत ज्यादा है स्कंद का, और जो कलम है उनका व्यास तो बहुत कम है, है ना, तो इनका व्यास अलग अलग होता है, स्कंद का व्यास ज्यादा होता है, बड़ा होता है, और कलम का व्यास कम होता है। तो चलिए देखते हैं अपन क्या इसमें लिखा है आपने। इसमें स्कंद की मोटाई कलम से कई गुना अधिक होती है, इस प्रकार एक स्कंद पर कई कलमें रोपित कर देते हैं, ठीक है। आपने देखे भी होंगे ऐसे कई पौधे आजकल मार्केट में आ रहे हैं, जैसे एक पौधा है गुलाब का, उसी के ऊपर एक पौधे के ऊपर ही अलग अलग कलर के फूल वाली शाखाएं हैं, ठीक है। जैसे एक ही पौधा है गुलाब का, उसमें एक शाखा जो है उसके ऊपर तो जैसे मान लीजिए पीले रंग के गुलाब लग रहे हैं, और इधर जो एक शाखा दूसरी शाखा और है यहाँ पर, इसके ऊपर गुलाबी रंग के लग रहे हैं, एक शाखा और है उसके ऊपर सफेद रंग के गुलाब लग रहे हैं। तो ये इसी मेथड से तैयार की जाती है। चौथा और जो अंतिम प्रकार है वो है कलिका रोपण। कलिका, ठीक है, कलिका का रोपण अपन किस प्रकार से इसको समझेंगे, पहले डायग्राम से देखते हैं, देखो क्या लिखा है इसमें। ये रहा कलिका रोपण। कलिका वाले में क्या होगा, जो स्कंद है उस स्कंद में यहां देखिएगा एक चीरा लगाते हैं टी आकार का। कैसा लगाते हैं, यहाँ से इसको थोड़ा सा काट लिया अंदर की तरफ चाकू से, किसी औजार से, और यहां इसे काट दिया।
ठीक है। अब जैसे पौधे की कलिका क्या कहाँ होती है, ये देखो ये दिख रही है ये पौधे की कलिकाएं जहां से नई शाखाएं निकलेंगी, है ना, ये ये कलिका वाला, ये इसे कलिका कहते हैं। तो यहां से अपन कोई भी एक कलिका, जो एक कलिका काट के ले आएंगे बस, ठीक है। अपने टी आकार का जहां चीरा लगाया था उसमें ये जो कलिका है उस पौधे की, उस कलिका को यहाँ प्रत्यारोपित कर देंगे, यहाँ रोपित कर देंगे, ठीक, और उसको बांध देंगे। देखिए यहाँ पर ये जो कलिका आपको दिख रही होगी, ये रही ये कलिका, ये ये है ना, ये कलिका अपने यहाँ रोपित कर दी और उसको अपने बांध दिया। फिर तो इस कलिका से यहाँ से नई शाखाएं आगे परोह तंत्र बन जाएगा, पूरा परोह विकसित हो जाएगा, नया पादप बन जाता है। तो चलिए देखते हैं अपने थ्योरी में क्या लिखा है। कलिकारोपण में लिखा है, इस विधि में इस विधि में कलिका का रोपण किया जाता है। स्कंद की छाल में टी आकार का चीरा, कौन सा आकार का, टी आकार का, ये रहा टी आकार का चीरा लगाकर उसमें कलम की कलिका को रोपित कर दिया जाता है। इसके बाद में इस स्थान को कस करके बांध देते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने आज के वीडियो में जो कृत्रिम कायिक प्रवर्धन है या कृत्रिम कायिक जनन है उसकी विधियां, उसके मेथड पढ़े। क्योंकि हम जानते हैं कि इस पाठ में से छोटे क्वेश्चन पूछे जाने हैं। और अगला जो इस पाठ का जो लास्ट पॉइंट है, लास्ट टॉपिक है, वो अपना लैंगिक जनन के बारे में, वो अपने अगले वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में इसको समझेंगे। और मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा। कोई क्वेश्चन या कोई क्यूरी है तो आप कमेंट बॉक्स में इसमें हमसे पूछ सकते हैं। उसको अगले वीडियो के अंदर जब भी नेक्स्ट वीडियो होगा तो आपको सबसे पहले आपकी जो पर्सन है, आपकी जिज्ञासा है, उसको शांत किया जाएगा। ठीक है, धन्यवाद।